नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel online study Adda पर। आज मैं आप लोगों के लिए जनवरी, फरवरी और march-2020 के महत्वपूर्ण current affairs के क्वेश्चंस लेके आया हूँ। क्वेश्चन आंसर के साथ साथ सभी क्वेश्चंस को डिटेल में डिस्क्राइब भी किया जाएगा। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस प्रदेश में 3 राजधानियां बनाने वाला विधेयक विधान परिषद में ना पारित होने की वजह से विधानसभा में विधान परिषद समाप्त करने का प्रस्ताव पारित किया गया? ठीक है, तो हाल ही में आपको पता होगा कि आंध्र प्रदेश की विधानसभा में 3 राजधानी बनाने का विधेयक नहीं पारित हो पाया था। 3 राजधानी क्या क्या थी? अमरावती विधायी राजधानी, विशाखापत्तनम को कार्यकारी राजधानी और कुरनूल को न्यायिक राजधानी बनाने का निर्णय विधानसभा में लिया गया था, जो कि विधान परिषद में नहीं पारित हो पाया। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस राज्य में विधान परिषद या द्विसदनीय विधानमंडल नहीं है? ठीक है, ये क्वेश्चन पहले क्वेश्चन से ही रिलेटेड है कि इसमें से किसमें नहीं है। तो मध्य प्रदेश में द्विसदनीय विधानमंडल नहीं है, वहां पर केवल विधानसभा है। ठीक है, 6 राज्यों में विधानसभा और विधान परिषद दोनों हैं, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटक और तेलंगाना। अगला क्वेश्चन है, दशकों पुराने बोडोलैंड विवाद का संबंध किस राज्य से है? तो बोडो जनजाति काफी प्रसिद्ध जनजाति है असम की। यह जनजाति के लोग कई सारी अलगाववादी संगठन बनाकर असम से अलग होकर एक नए राज्य की मांग कर रहे थे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ब्रू रियांग शरणार्थियों को अस्थायी रूप से किस राज्य में बसाने के लिए ऐतिहासिक ब्रू रियांग समझौता संपन्न हुआ? ठीक है, ब्रू रियांग जो जनजाति है वो त्रिपुरा और मिजोरम की जनजाति है, जिसके 34,000 लोगों को, पूरे पूरे 34,000 लोगों को त्रिपुरा में बसाने का निर्णय लिया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नामकरण किसके नाम पर किया गया है? तो कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट की 150वीं वर्षगांठ के अवसर पर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर इसका नामकरण किया गया। ठीक है, ये भी पूछा जा सकता है 150वीं जो वर्षगांठ मनाई गई उसके बारे में भी, और किसके नाम पर इसका नामकरण किया गया वो भी पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, फ्रेंच गुयाना किस महाद्वीप में स्थित है? तो फ्रेंच गुयाना आपको पता होगा कि ये फ्रांस का उपनिवेश है और दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। भारत के हैवी उपग्रह का प्रक्षेपण भी यहीं से, फ्रेंच गुयाना से ही एरियन रॉकेट द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, बीसीसीआई द्वारा अनुबंधित A+ श्रेणी में निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी को नहीं रखा गया है? तो केएल राहुल को नहीं रखा गया है। ठीक है, 4 श्रेणी बनाई गई है, A+, A, बी और सी। A+ श्रेणी में 3 खिलाड़ी हैं, विराट कोहली, जसप्रीत बुमराह और रोहित शर्मा। इन तीनों को 7-7 करोड़ रुपए दिए जाएंगे। ए श्रेणी में रहने वाले खिलाड़ियों को 5-5 करोड़ तथा बी श्रेणी में 3 करोड़ और सी श्रेणी में 1 करोड़ रुपए सभी खिलाड़ियों को दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बीसीसीआई द्वारा A+ श्रेणी में अनुबंधित खिलाड़ियों को प्रतिवर्ष कितने रुपए की राशि दी जाती है? तो जैसा कि 7 करोड़ बताया, तो 7 करोड़ इन्हें दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, बीसीसीआई द्वारा अनुबंधित महिला क्रिकेटरों में किस खिलाड़ी को ए श्रेणी में नहीं रखा गया है? महिला खिलाड़ियों की केवल 3 श्रेणी है, ABC, जिसमें से मिताली राज को इसमें नहीं रखा गया है, बाकी तीनों हैं इसमें। तीनों का नाम ध्यान रखिएगा, हरमनप्रीत कौर, स्मृति मंधाना और पूनम यादव। मिताली राज ने अभी हाल ही में संन्यास भी ले लिया है, तो यही 3 नाम होंगे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के पूर्व राष्ट्रपति को वहां की एक स्थानीय अदालत ने मौत की सजा सुनाई थी? तो पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति परवेज मुशर्रफ को एक स्थानीय अदालत ने मौत की सजा सुनाई थी, जिसे बाद में हाईकोर्ट ने रद्द कर दिया। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिकी मिसाइल हमले में किस देश के वरिष्ठ मेजर जनरल कासिम सुलेमानी की हत्या हुई? ये बहुत चर्चित घटना थी, आपको पता ही होगा कि ईरान के मेजर जनरल कासिम सुलेमानी की हत्या हुई अमेरिकी हमले में। अगला क्वेश्चन है, ईरानी सेना की मानवीय चूक से किस देश का यात्री विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया? तो यूक्रेन का यात्री विमान था जो ईरान के ही तेहरान से यूक्रेन की राजधानी कीव के लिए रवाना हुआ था। इसमें सबसे ज्यादा यात्री भी ईरान के ही थे, तो यह एक मानवीय चूक थी जिससे यह दुर्घटनाग्रस्त हुआ। अगला क्वेश्चन है, यूरोपीय एजेंसी की एक रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2019 अब तक का दूसरा सबसे गर्म वर्ष रहा। इस रिपोर्ट के अनुसार अब तक का सबसे गर्म वर्ष कौन सा था? तो 2016 अब तक का सबसे गर्म वर्ष रहा और 2019 दूसरा सबसे गर्म वर्ष रहा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में साई इंग वेन किस देश के राष्ट्रपति पद पर पुनर्निर्वाचित हुए हैं? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ताइवान के राष्ट्रपति पद पर ये पुनर्निर्वाचित हुए हैं। अगला क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया के वनों में लगी आग ने ऑस्ट्रेलिया के किस तट को सबसे ज्यादा प्रभावित किया? तो ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट को इसने सबसे ज्यादा प्रभावित किया, जिसमें मुख्य प्रांत थे न्यू साउथ वेल्स और विक्टोरिया प्रांत ऑस्ट्रेलिया के। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटेन की the economist intelligence unit द्वारा जारी लोकतंत्र सूचकांक में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो 3-4 महत्वपूर्ण सूचकांक हैं उसमें इसका नाम आता है। तो भारत का 51वां स्थान इस बार रहा है। अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र सूचकांक जारी करते समय निम्न में से किस आयाम को ध्यान में नहीं रखा जाता है? तो इसमें चारों ऑप्शन पढ़िए, राजनीतिक भागीदारी, नागरिक स्वतंत्रता, सरकार का कामकाज, राजनीतिक दलों की संख्या। तो इसमें जो डी ऑप्शन है राजनीतिक दलों की संख्या, इसको ध्यान में नहीं रखा जाता, बाकी तीनों चीजों द्वारा इसका आकलन किया जाता है।
अगला क्वेश्चन है, ब्राजील के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? तो जायर बोल्सोनारो। बहुत बार ये क्वेश्चन आ चुका है, इधर भी जितने एग्जाम हुए 3-4 एग्जाम में क्वेश्चन आया, क्योंकि ये 26 जनवरी के अवसर पर मुख्य अतिथि थे। अगला क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस 2020 में मुख्य अतिथि कौन थे? तो यही जायर बोल्सोनारो। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटेन में ब्रेग्जिट संपन्न होने के बाद ब्रिटेन यूरोपीय संघ का सदस्य नहीं रह गया। वर्तमान में यूरोपीय संघ में कितने सदस्य राष्ट्र हैं? तो पहले 28 राष्ट्र थे, अभी 27 हो गए हैं, एक कम हो गया ब्रिटेन। देखिए अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2019 में देश की राष्ट्रीय आय के संबंध में CSO के अनुसार जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? तो इनके अनुसार 5% रहने का अनुमान है CSO के अनुसार। और जो अगला प्रश्न है उसमें IMF अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की जनवरी 2020 की वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट में 2019-20 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? तो इनके अनुसार 4.8% रहने का अनुमान है। अगला क्वेश्चन है, कॉर्पोरेट सेक्टर की दूसरी रेलगाड़ी तेजस एक्सप्रेस का संचालन किन दो स्टेशन के बीच हुआ? तो दूसरी रेलगाड़ी अहमदाबाद से मुंबई के बीच चली, पहली रेलगाड़ी लखनऊ से दिल्ली। कॉर्पोरेट सेक्टर की तीसरी रेलगाड़ी अभी हाल ही में वाराणसी से इंदौर तक उज्जैन होते हुए चली, जिसका नाम काशी महाकाल एक्सप्रेस है। अगला क्वेश्चन है, अंकटाड की रिपोर्ट के अनुसार विदेशी प्रत्यक्ष निवेश FDI जिसे कहते हैं, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के अंतर प्रवाह के मामले में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत का 8वां स्थान है। अगला क्वेश्चन है, देश में ईंधन संरक्षण के संदेश को आम जनता तक प्रभावी ढंग से पहुंचाने हेतु शुरू किए गए पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान संघ के अभियान का क्या नाम है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ध्यान रखिए इसका नाम सक्षम 2020। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का डिप्टी गवर्नर नियुक्त किया गया? तो जो अभी नए नए बने हैं वो माइकल देवव्रत पात्रा हैं। और आपको पता होगा कि रिजर्व बैंक में 4 डिप्टी गवर्नर होते हैं, तो अन्य 3 कौन कौन है? NS Viswanathan, BP Kanungo और महेश कुमार जैन। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग का पहला चेयरमैन नियुक्त किया गया? तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहले राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग नहीं था, पहले मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया था, जिसका नाम बदलकर राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग कर दिया गया और काफी चेंजेस भी किए गए। तो प्रोफेसर सुरेश चंद्र शर्मा को पहला चेयरमैन इसका नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे CRPF का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है? तो ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। डॉक्टर AP Maheshwari को CRPF का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे अमेरिका में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है? तो तरनजीत सिंह संधू। हाल ही में एक एग्जाम हुआ, उसमें क्वेश्चन भी आया ssc के कि अमेरिका में भारत का नया राजदूत किसे नियुक्त किया गया है, ठीक है, तो तरनजीत सिंह संधू उसका सही जवाब होगा।
हाल ही में भारतीय जनता पार्टी का नया अध्यक्ष किसे निर्वाचित किया गया है? तो जेपी नड्डा या जगत प्रकाश नड्डा को भारतीय जनता पार्टी का नया अध्यक्ष निर्वाचित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2019 के अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी के पुरस्कारों में क्रिकेटर ऑफ the year का पुरस्कार किसे दिया गया? तो वेन स्टोक्स को दिया गया। यहाँ देखिए चारों ऑप्शन जो हैं, पैट कमिंस को test cricketer of the year का पुरस्कार दिया गया, रोहित शर्मा को one day cricketer of the year का पुरस्कार दिया गया और विराट कोहली को स्पिरिट ऑफ the cricket का पुरस्कार दिया गया। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने वर्ष 2019 का सर्वश्रेष्ठ वनडे क्रिकेटर किसे घोषित किया? तो जैसा कि बताया रोहित शर्मा को घोषित किया। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने वर्ष 2019 में विराट कोहली को किस पुरस्कार से सम्मानित किया? तो स्पिरिट ऑफ क्रिकेट अवार्ड, जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि इन्हें स्पिरिट ऑफ क्रिकेट अवार्ड से सम्मानित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, ICC cricketer of the year का पुरस्कार किस नाम से देती है? तो गैरी सोबर्स ट्रॉफी नाम से जो है ICC cricketer of the year का पुरस्कार देती है और बीसीसीआई जो होती है पाली उमरीगर ट्रॉफी नाम से क्रिकेटर ऑफ the year का पुरस्कार देती है। अगला क्वेश्चन है, बीसीसीआई ने वर्ष के सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर का पाली उमरीगर पुरस्कार किस खिलाड़ी को दिया? तो जसप्रीत बुमराह को यह पुरस्कार दिया, जैसा कि मैंने नाम बताया पाली उमरीगर पुरस्कार। अगला क्वेश्चन है, बीसीसीआई के वर्तमान सचिव कौन है? तो देखिए सचिव और अध्यक्ष में कंफ्यूज बहुत लोग हो जाते हैं। अध्यक्ष है सौरव गांगुली और सचिव है जय शाह। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2019 का सरस्वती सम्मान किसे दिया गया? तो वासुदेव मोहे को दिया गया, सिंधी कवि हैं ये और इनकी लघु कथा चेक बुक के लिए इन्हें यह पुरस्कार दिया गया। ठीक है, वर्ष 2019 में सरस्वती सम्मान से सम्मानित प्रसिद्ध कवि वासुदेव मोहे किस भाषा के कवि हैं? तो सिंधी भाषा के कवि हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। ठीक है, जितना इंपॉर्टेंट ये होता है कि सरस्वती सम्मान किसे दिया गया, उतना ही इंपॉर्टेंट ये भी होता है कि ये किस भाषा के कवि हैं। ठीक है, लघु कथा संग्रह चेक बुक किसकी रचना है? तो इसी बुक के लिए इन्हें पुरस्कार दिया गया था, वासुदेव मोहे को सरस्वती सम्मान। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार के तुल्य माना जाने वाला टायलर पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया? ठीक है, तो भारत के पर्यावरण शास्त्री और यूनेप के सद्भावना दूत हैं पवन सुखदेव, इनको यह पुरस्कार दिया गया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, इकोनॉमी और एनवायरनमेंट से कुछ भी रिलेटेड हो और बहुत बड़ा पुरस्कार यह है, इसलिए ध्यान रखिएगा, टायलर पुरस्कार पवन सुखदेव को दिया गया। अगला क्वेश्चन है, विश्व आर्थिक मंच वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के क्रिस्टल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो दीपिका पादुकोण को इस सम्मान से सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन है, पद्म पुरस्कार 2020 में पद्म विभूषण सम्मान से कितने लोगों को सम्मानित किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, 7 लोगों को पद्म विभूषण दिया गया, 16 लोगों को पद्म भूषण दिया गया तथा 118 लोगों को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस राजनेता को वर्ष 2020 के पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित नहीं किया गया? ठीक है, तो जो चार ऑप्शन है, चारों ऑप्शन बीजेपी के बड़े नेता हैं जो हाल ही में एक्सपायर हुए हैं। तो उसमें जो श्री मनोहर पारिकर हैं इनको पद्म भूषण पुरस्कार दिया गया, बाकी तीनों को पद्म विभूषण दिया गया। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, मनोहर पारिकर को पद्म भूषण दिया गया है और पद्म विभूषण पुरस्कार बाकी तीन लोगों को। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस खिलाड़ी को वर्ष 2020 में पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, MC Mary com को पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया गया। पद्म विभूषण सबसे बड़ा पुरस्कार होता है। पद्म पुरस्कारों की श्रेणी में बात करें तो इसके सातों नाम आपको याद होने चाहिए। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी संधू को पद्म पुरस्कारों में से किस सम्मान से सम्मानित किया गया? तो इन्हें पद्म भूषण दिया गया, जो कि दूसरी कैटेगरी में आता है पद्म पुरस्कारों के। अगला क्वेश्चन है, पद्मश्री सम्मान से सम्मानित सुश्री रानी रामपाल किस खेल से संबंधित है? तो भारतीय महिला हॉकी टीम की पूर्व कप्तान रह चुकी हैं सुश्री रानी रामपाल। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो जो पद्म पुरस्कार पाते हैं उनके खेल से संबंधित बहुत क्वेश्चन आते हैं। अगला क्वेश्चन है, पद्मश्री सम्मान से सम्मानित ओइनाम बेमबेम देवी किस खेल से संबंधित है? तो ये भारतीय महिला फुटबॉल टीम की पूर्व कप्तान थी ओइनाम बेमबेम देवी। अगला क्वेश्चन है, पद्मश्री सम्मान से सम्मानित MP Ganesh किस खेल से संबंधित है? तो ये भारतीय हॉकी टीम के पूर्व कप्तान हैं और इन्हें पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पद्मश्री सम्मान से सम्मानित श्री जीतू राय किस खेल से संबंधित है? तो निशानेबाजी से संबंधित है जीतू राय। ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, जिन्हें जिन्हें पद्म पुरस्कार मिले या फिर अर्जुन पुरस्कार जो भी मिलता है उनके खेल से संबंधित कि वह किस खेल से संबंधित है, क्वेश्चन तो जरूर देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय क्रिकेटर को वर्ष 2020 में पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया? तो इसका आंसर होगा जहीर खान। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सिनेमा जगत की इन हस्तियों में से किसे वर्ष 2020 में पद्मश्री सम्मान से सम्मानित नहीं किया गया? तो अदनान सामी को भी किया गया है, करण जौहर को भी किया गया, एकता कपूर को किया गया, लेकिन रोहित शेट्टी को नहीं किया गया है। ठीक है, सुरेश वाडेकर को भी किया गया है, सिंगर थे वो पुराने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिका के दिग्गज खिलाड़ी कोबे बीन ब्रायंट का हेलीकॉप्टर दुर्घटना में निधन हो गया। बहुत प्रसिद्ध घटना रही है ये। ठीक है, बास्केटबॉल खिलाड़ी थे और हेलीकॉप्टर दुर्घटना में इनका निधन हो गया। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के पूर्व खिलाड़ी बापू नादकर्णी का निधन हुआ, वो किस खेल से संबंधित है? तो वो क्रिकेट से संबंधित है बापू नादकर्णी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 जनवरी का राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। और अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो यह 25 जनवरी को मनाया जाता है। ठीक है, 24 जनवरी राष्ट्रीय बालिका दिवस तथा 25 जनवरी राष्ट्रीय मतदाता दिवस। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये लखनऊ में किया गया। उत्तर प्रदेश का एग्जाम देने वाले सभी विद्यार्थियों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और सेंट्रल के एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है यह क्वेश्चन कि राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? तो लखनऊ में।
अगला क्वेश्चन है, जनवरी 2020 में अंतर्राष्ट्रीय ऊंट महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? तो बीकानेर में अंतर्राष्ट्रीय ऊंट महोत्सव का आयोजन किया गया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में जल जीवन हरियाली और नशा मुक्ति के पक्ष में तथा बाल विवाह और दहेज प्रथा के उन्मूलन हेतु 5.16 करोड़ लोगों की मानव श्रृंखला बनाई गई थी? ठीक है, तो ये बिहार में ऐसा हुआ था, 5.16 करोड़ लोगों की मानव श्रृंखला बनाई गई थी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीसी द्वारा घोषित वर्ष 2019 के टेस्ट और एक दिवसीय क्रिकेट टीमों का कप्तान किसे बनाया गया? तो विराट कोहली को दोनों टीमों का कप्तान बनाया गया। अगला क्वेश्चन है, भारतीय क्रिकेट टीम ने 5 मैचों की T20 श्रृंखला 5-0 से जीतकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है। भारत ने यह श्रृंखला किसके विरुद्ध जीती? तो न्यूजीलैंड के विरुद्ध भारत ने 5 T20 मैचों की श्रृंखला 5-0 से जीती है। अगला क्वेश्चन, ऑस्ट्रेलियाई ओपन टेनिस 2020 पुरुष एकल में विजेता कौन था? तो नोवाक जोकोविच जो है ऑस्ट्रेलियाई ओपन के पुरुष एकल में विजेता थे और ये कहाँ के हैं? सर्बिया के। नाम ध्यान रखिएगा और कहाँ के प्लेयर हैं वो भी ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलियाई ओपन टेनिस 2020 में महिला एकल में विजेता कौन थे? तो पुरुष एकल और महिला एकल कोई भी चारों ग्रैंड स्लैम हो, ऑस्ट्रेलियाई ओपन, फ्रांसीसी ओपन, विंबलडन और चौथा जो होता है वो अमेरिकी ओपन, उन चारों में कौन महिला एकल और कौन पुरुष एकल में विजेता है, चारों ध्यान रखिएगा। तो इसमें इस बार सोफिया केनिन बनी है जो 21 वर्षीय अमेरिकी खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन है, 21 वर्ष की उम्र में ऑस्ट्रेलियाई ओपन ग्रैंड स्लैम जीतने वाली सोफिया केनिन किस देश की खिलाड़ी हैं? तो अमेरिका की, जैसे मैंने बताया, और 21 वर्ष की मात्र है ये। अगला क्वेश्चन है, तरुणजीत राय किस खेल से संबंधित है? तो ये तीरंदाजी से संबंधित है और इन्हें भी पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया इस बार। ठीक है, तो दोस्तों इसी के साथ जनवरी, फरवरी और मार्च 2020 के current affairs पर आधारित यह क्वेश्चंस की सीरीज समाप्त होती है। सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से, तो सभी ध्यान से देखिए और नोट भी कर लीजिए। यह वीडियो अगर आपको पसंद आई तो लाइक और कमेंट करना ना भूलें तथा अपने सभी दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you very much.